हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं सीपीएल का जो मैच नंबर 26 खेला जाएगा TKR vs SLK के बीच में। देखो ऑलरेडी मैंने आप लोगों के लिए स्मॉल लीग की वीडियो डाली हुई है, फिर भी एक और वीडियो मैंने सोचा आप लोगों को बता देता हूँ। इसमें प्लेयर्स बैटल वगैरह मैंने इंक्लूड किया है, तो ये भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो अगर आप चैनल पे पहली दफ़ा आए हो तो सबसे पहले देखो सब्सक्राइब करना, वीडियो देखने के बाद अच्छी लगे तो लाइक करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो टीकेआर की तरफ से आप लोगों को बताता चलूँ, जैसन रॉय के साथ कैरी कैटी ओपन करेंगे। अब देखो सुनील नारायण पिछले मुकाबले पे बेंच पे गए थे, अब अगर वो आएंगे तो इंपॉर्टेंट है। खैर रॉय की बात करते हैं, पिछले मैच में चौंसठ किए थे, थोड़ा सा ऊपर नीचे इनका फॉर्म देखने को मिल रहा है, कई बार स्टार्ट भी मिलता है तो बड़े में कन्वर्ट करने में थोड़ा सा असफल रह जाते हैं। बाकी कैरी कैटी की बात की जाए तो फॉर्म वैसे इनका ठीक ठाक है, ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे। निकोलस पूरन कई बार मैंने देखा इनको नाइन्टीज़ में स्कोर करते हुए शतक से कई बार भाई चूक जाते हैं, लेकिन अच्छे खिलाड़ी हैं, अपने लिए नहीं खेलते हैं, टीम के लिए खेलते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। टिम डेविड मिडिल ऑर्डर के अच्छे बैटर हैं और अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी Kieron Pollard 10 run not out किए थे। अब देखो ये बॉलिंग करते हैं, लेकिन इस सीज़न सिर्फ एक मुकाबले में जहां पे बावन रन बॉलिंग से एक विकेट मिला था। बॉलिंग में अगर हाथ आजमाएंगे तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, लेकिन हाथ नहीं आजमा रहे तो फर्स्ट बैट में मैं कहूँगा अगर चाहो तो टीम में ले सकते हो। ब्रावो का ये आखिरी कोई टी ट्वेंटी लीग होने वाली है, इसके बाद ये संन्यास ले लेंगे सभी टी ट्वेंटी फॉर्मेट से। तो एक विकेट इनको मिला था, बाकी आंद्रे रसल का ओवर कट रहा है, बाकी दो ओवर के बॉलिंग में कोई विकेट नहीं मिला था। बैटिंग अगर फर्स्ट आती है तो इंपॉर्टेंट है, सेकंड बैट में चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। अकील हुसैन चार चार ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, ऑन एन एवरेज एक विकेट निकाल के दे सकते हैं। क्रिस जॉर्डन पिछले मैच में दो विकेट मिला था, अभी हंड्रेड वगैरह जब खेला गया था तो इनका फॉर्म वैसे अच्छा था। बाकी जेडन सील्स दो ओवर की बॉलिंग में एक विकेट मिला था। वकार सलीम खेल पिछले दो मैच से विकेटलेस गए हैं, लेकिन उससे पहले बहुत ही अच्छा इनका परफॉर्मेंस है। बात करते हैं SLK टीम से, तो फैफ फैबुलस फैंटास्टिक डुप्लेसिस के साथ जॉनसन चार्ल्स ओपन करेंगे। फैफ डुप्लेसिस पिछले मैच में फ्लॉप हो गए थे, उससे पहले इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। जॉनसन चार्ल्स के तिरपन रन थे, इन्होंने भी फॉर्म दिखाया। बाकी अकीम अगस्टी के पैंतीस रन थे, ग्रैंड लीग में परफेक्ट खिलाड़ी हैं। रोस्टन चेस के बारह रन थे, बॉलिंग से खैर कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन आप लोगों को ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, अच्छी बात है। अब टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी कर रहे हैं। अब देखो right arm off break bowling करेंगे, ठीक है। सामने निकोलस पूरन एक आप लोगों को लेफ्ट हैंडर देखने को मिल रहे हैं, बाकी और कोई लेफ्ट हैंडर नहीं है, तो पूरन के लिए इनको बॉलिंग दी जा सकती है, ठीक है। अब देखो टिम साइफर्ट की बात करते हैं तो पैंतालीस रन इन्होंने किया था फर्स्ट बैट में, ये इंपॉर्टेंट है। डेविड वीज ग्यारह रन बॉलिंग से दो विकेट इनको मिला था, इंपॉर्टेंट है because bowling भी करेंगे। एरोन जोन्स की बात करते हैं तो मिडिल ऑर्डर में ये खेलते हैं, बैटिंग जनरली इनकी आती नहीं है, ठीक है, बॉलिंग का कोई श्योरिटी रहता नहीं है। माइकल गोविया एक विकेट मिला था, लेकिन बहुत एक्सपेंसिव ओवर इनका जा रहा था। अल्जारी जोसेफ इंपॉर्टेंट है फर्स्ट इनिंग के बॉल में, इनफैक्ट वीसी कर सकते हो। खैरी प्यारे को एक विकेट मिला था, जीएल में ट्राई करना चाहो सेकंड बॉल में देख लेना। बाकी नूर अहमद की बात करते हैं तो दो विकेट इनको मिला था।
नूर अहमद का फॉर्म बहुत अच्छा है, जैसे सामने से वक्कार सलीम खेल का फॉर्म है। एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, देखो खैरी पेरे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे, सामने देखोगे राइट हैंडर, राइट हैंडर, यहाँ पे राइट हैंडर, राइट हैंडर, ये इसी प्रकार लॉजिक काम करता है, जैसे right arm off break left hander के सामने बॉलिंग करता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना आप लोग। खैरी प्यारे आज ग्रैंड लीग में इनको ज़रूर ट्राई करना। वैसे अगर सामने से देखा जाए तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स तो इनके पास नहीं है, लेकिन लेफ्ट आर्म चाइना मैंने वकार सलीम खेल, और हाँ यहाँ पे माफ़ कीजिएगा एक minute, Akeal Hosein left arm orthodox है, मेरी इन पे नज़र नहीं पड़ी थी। और अगर इनके टीम में देखा जाए तो राइट हैंडर की भरमार इनके टीम में भी देखने को मिल रही है। तो ये जो दो खिलाड़ी हैं अकील हुसैन और खैरे पेरे पे ध्यान रखना खासा करके, ठीक है। बाकी जो खिलाड़ी बेंच पे हैं, सुनील नारायण खेलेंगे तो बैटिंग से तो उतना ज़बरदस्त योगदान नहीं है, लेकिन अच्छी बात है बॉलिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट श्रेणी में मैं इनको भी मानूंगा। और दूसरे टीम के तरफ से जो भी खिलाड़ी हैं आप देख सकते हो मैच नंबर 26 और इसी के साथ लगभग 80 टू 90 परसेंट मैचेस खत्म हो गए, जो कि 24 सितंबर साढ़े सात बजे शाम को आप लोगों को ब्रेन लारा स्टेडियम ट्रूबा त्रिनिदाद के ग्राउंड पर होता हुआ दिख जाएगा। देखो बैटिंग विकेट वैसे बताई जा रही है जो तेज गति के बॉलर्स को इंपॉर्टेंट है, बाकी बारिश के भी आसार है। एवरेज स्कोर 170 रन है, संतावन विकेटें गिरी हैं, जहां पे 45 विकेट तेज गति के बॉलर्स, 12 विकेट स्पिन बॉलर्स ने निकाले हुए हैं, तो तेज गति के बॉलर्स का डोमिनेशन रहेगा। अब वेन्यू पे टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी तो रॉय एक मुकाबले में चौंसठ एवरेज रन, पूरन पाँच मुकाबले में 40 एवरेज रन, डेविड विज दो मुकाबले में 27 एवरेज रन, ठीक है। पूरन का डेटा अच्छा है वेन्यू पे है। हेड टू हेड में इनके नंबर लेकिन ख़राब है। एक और जो मैंने स्मॉल लीग की वीडियो डाली है वहाँ पे मैंने बताया, वो सब डेटा देख लेना। क्रिस जॉर्डन देखो वेन्यू पे दो मुकाबले में ऑन एन एवरेज दो विकेट, अल्जारी जोसेफ पाँच मुकाबले में on an average 1.6 wicket, David Wiese दो मुकाबले में 1.5 विकेट एवरेज इस वेन्यू पे निकालते हैं। रिसेंट मैचेस की बात कर लेते हैं जो कि इस वेन्यू पे खेले गए हैं, तो एसकेएन की टीम एक सौ तिरानवे बनाती है, टीकेआर की टीम मजबूत है, चेस करती है, पाँच विकेट पेसर दो विकेट स्पिनर, 108 बनता है। इंटरनेशनल मैच है, यहाँ पे चेस नहीं हो पाता वेस्ट इंडीज द्वारा, जहाँ चार wicket pacer दो विकेट स्पिनर। इंटरनेशनली मैच यहाँ पे भी 179 बनता है, यहाँ पे साउथ अफ्रीका की टीम चेस नहीं कर पाती है, तेरह विकेट पेसर तीन विकेट स्पिनर, फिर यहाँ पे एक सौ चौहत्तर बनता है, यहाँ पे चेस होता है, नौ विकेट पेसर एक विकेट स्पिनर। तो ज़्यादातर इनफैक्ट 95 परसेंट जो विकेटें हैं तेज गति के बॉलर्स निकालेंगे। एवरेज स्कोर 170 का आप लोग मान के चल सकते हो। हाँ देखो थोड़ा सा टीकेआर की टीम मजबूत टीम है, लेकिन पॉइंट्स टेबल पे एसएलके की टीम टॉप पे है, टीकेआर की टीम चार नंबर पे है, लेकिन हाँ मजबूत टीम है, टीकेआर के पास अच्छे हार्ड हिटर बैटर हैं, तो अगर ये लोग फर्स्ट बैट करें तो आप लोगों को 190 वाला टोटल भी बनता हुआ दिख जाएगा। बाकी telegram चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना, Whatsapp चैनल पे भी आ जाना, क्योंकि टॉस के बाद की जो भी फर्दर अपडेट फाइनल टीम है आफ्टर टॉस सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को वहीं पे पता चलेगा। देखो बात करते हैं जब ये दोनों टीम आपस में खेलती हैं तो कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी, तो पोलार्ड 20 मैच में 545 रन 14 विकेट भी इनके नाम है। बॉलिंग करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी जॉनसन चार्ल्स 21 मैच में पाँच सौ इकहत्तर रन है, अंठावन हाईएस्ट स्कोर है। अब एक चीज़ ध्यान देना, देखो पोलार्ड मिडिल ऑर्डर में खेलते हैं पाँच छः नंबर पे, फिर भी 20 मैच में 545 रन है। चार्ल्स ओपनिंग करेंगे 21 मैच में पाँच सौ इकहत्तर रन है, तो पोलार्ड का डेटा चार्ल्स के कंपेयर में भी ज़्यादा बेहतरीन है।
रसल 16 में 15 विकेट, जोसफ 12 में 16 विकेट, नारायण 21 में 22 विकेट प्लस 180 रन भी है। प्लेयर्स बैटल देख लीजिए, इंपॉर्टेंट इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ। एंड्रू गोस को अल्जारी जोसफ ने एक बार, डेविड वीज ने आउट नहीं किया। नारायण को देखिएगा, जोसफ ने दो बार फंसाया और नारायण काफ़ी फंसते हैं भाई, तीस गेंदों में मात्र पैंतीस रन है। डेविड वीज ने भी एक बार आउट किया है। पूरन चार बार फंसे हैं, चेस से, नूर अहमद से तीन दो बार फंसे हैं, ठीक है। पोलार्ड देखिएगा दो बार अल्जारी जोसफ ने इनको भी आउट किया है। रसल को अल्जारी जोसफ ने दो बार आउट किया, तो अल्जारी जोसफ आज वैसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। सामने से टीम साइफर्ट को ब्रावो ने एक बार, चेज को चेज को ब्रावो ने दो बार, अकिल हुसैन ने दो बार, डेविड वीज को रसल ने एक बार, नारायण ने आउट नहीं किया है। रिसेंटली जब इन दोनों टीमों के मैचेस खेले गए हैं तो कौन से टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी होते हैं, तो ये मैच देखिएगा tkr की टीम चेज करती है, इसी सीजन का I think है। चेज के छप्पन रन है, फैफ डुप्लेसिस के चौंतीस है, राजापक्सा के तैंतीस है, जॉनसन चार्ल्स के उनतीस है, फोर्ड के एक विकेट है, नूर अहमद के एक विकेट है और कैरी कैम्पेबल के एक विकेट है, सैंड्रिक डेस्क्रेट के एक विकेट है। शकील पेरिस के संतावन रन सामने से पोलार्ड के बावन रन एक विकेट इसी मैच में आया था। नारायण के चौदह रन दो विकेट, सलीम खेल के दो विकेट, ट्रेन सेंट्स के एक विकेट है। फिर यहाँ देखिएगा रोस्टन चेस के अगेन बत्तीस रन एक विकेट, अल्जारी जोसफ के दो विकेट हैं। मार्क डायल संतावन, देखो मार्क डायल को अभी तक मौका नहीं मिल, मिला है, मैं चाहूँगा इनको मौका दिया जाए। बाकी और जितने खिलाड़ी हैं आप डेटा देख सकते हो। यहाँ पे भी रोस्टन चेज एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, अल्जारी जोसफ पे भी आप लोगों को थोड़ा सा खासा ध्यान रखना है, चेज भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। तो ये देखो कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं जिनको कि मैं बता रहा हूँ, आप देख सकते हो। दोनों टीमों का रिसेंट फॉर्म है, देख लेना यहाँ से। स्मॉल लीग में देखो Narayan, Nicholas Pooran, Chase, Faf du Plessis, safe captain vice captain. Grand league में रोस्टन चेज और नहीं माफ़ कीजिएगा Johnson Charles, Andre Russell, Noor Ahmad, David Wiese को ट्राई कर लेना। बाकी चलो देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बनकर रेडी हो रही है। मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी टीम बनाया, यहीं पे आपको एडिट करके बता देता हूँ। जैसे मैंने कहा है कि एक एक वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप लोग उस वीडियो को चाहो तो वॉच कर सकते हो। वहाँ पे हेड टू हेड वेन्यू वगैरह का भी मैंने अच्छे से सारे खिलाड़ियों का डेटा बताया हुआ है। बाकी हाँ telegram पे आ जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, शाम को साढ़े सात बजे मुकाबला अच्छा हो सकता है। देखो पूरन चार्ल्स को ट्राई किया, लेकिन पूरन का हेड टू हेड नंबर अच्छा नहीं है। एक और वीडियो जो है आप उसमें ज़रूर देख लेना, लेकिन वेन्यू पे अच्छा परफॉर्मेंस है। टीम साइफर्ट फर्स्ट इनिंग के बैट में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। बाकी चार्ल्स को लेके चलूंगा, फैफ डुप्लेसिस रॉय को लेके चल रहा हूँ। पोलार्ड फर्स्ट इनिंग के बैट में इंपॉर्टेंट है। कैरी कैटी अगस्टी जो दोनों जीएल में ट्राई कर लेना, बैटिंग टॉप ऑर्डर में है। टिम डेविड अगर लगता है tkr का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो इंपॉर्टेंट है। ऑलराउंडर से चेज वीज रसल को लेके चल रहा हूँ। बाकी ब्रावो को मैंने फर्स्ट इनिंग के बॉल में ज़रूर रखूंगा, अदरवाइज ड्रॉप कर सकता हूँ। और रसल को फर्स्ट इनिंग के बैट में रखूंगा, अदरवाइज देखो रसल को ड्रॉप करके यहाँ से अगर slk की टीम फर्स्ट बैट करे तो मैं अपने टीम में टीम साइफर्ट को ट्राई कर सकता हूँ। तो ये कुछ डिसीजन जो कि टॉस के बाद लिया जाएगा। और नारायण खेलेंगे तो हंड्रेड परसेंट टीम में जगह भी बनाएंगे, सीवीसी भी करके चलना है। खैरी प्यारी को जीएल में ट्राई कर लेना, लॉजिक मैंने बताया है। बाकी नूर अहमद, अल्जारी जोसफ, वकार सलीम खेल अभी तक तीनों ने बहुत अच्छा प्रभावित किया। अकील हुसैन को भी जीएल में ट्राई कर लेना भाई, ठीक है, सामने राइट हैंडर हैं। जॉर्डन को भी फर्स्ट इनिंग के बॉल में ट्राई कर सकता हूँ। बाकी जेडन सील्स को जीएल में, एम गोविया ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकता है फर्स्ट इनिंग के बॉल में अगर ओवर ना कटे तो।
तो फिलहाल देखो कुछ इस प्रकार की टीम बनकर रेडी हो रही है, जहां पे चेज के साथ साथ chase captain vice captain Joseph को मैंने किया है। कुछ डिसीजन है जो कि टॉस के बाद लेना है, बाकी पूरन का विकल्प है, हेड टू हेड के नंबर अच्छे नहीं है पूरन के, बस इस वजह से मैंने इनको कुछ नहीं किया है। बाकी उम्मीद है वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन कर लेना। वीडियो पे अच्छा सा कमेंट करना, वीडियो कमेंट करने से आगे यूट्यूब रिकमेंड करता है। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।